नमस्कार दोस्तों, बैगन के सूखी सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी मछली के स्वाद में बना है दोस्तों। तो इसका फुल वीडियो आज कीजिएगा। एक एक पॉइंट में बहुत बढ़िया स्वाद छुपा हुआ है दोस्तों। तो देखिए दो बैगन है, इसको पहले कट कर लेना है। कटिंग कीजिएगा थोड़ा गोल गोलाकार भुजिया की तरह। इसको बैगन की सूखी सब्जी बोलिए या बैगन की भुजिया बोलिए। तो इस तरह से इस बैगन को कटिंग करना है। कटिंग करने बैगन तो हल्का मतलब थोड़ा सा सड़ा हुआ निकल ही जाता है, तो इस पार्ट को अलग कर देना है। इस तरह से इस पार्ट को हटा दीजिएगा। अगर आपका बैगन सही रहेगा तो नहीं निकालिएगा, लेकिन थोड़ा सा इसमें सड़ा हुआ निकल गया है दोस्तों। चैनल को अभी तक आप लोग सब्सक्राइब ना किए हैं तो कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारा हर एक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप लोग हमारा रेसिपी सीख पाएँ। तो देखिए इस तरह से कटिंग करना है बैगन को। उसके बाद वीडियो पे बने रहिएगा, एक एक पॉइंट को ध्यान दीजिएगा दोस्तों। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बैगन के सूखी सब्जी बनने वाली है। तो देखिए इस तरह से बैगन हो गया है कटिंग। अब इसको एक बर्तन में पानी लेना है, इस पानी में डाल करके पाँच मिनट तक छोड़ देना है। पाँच मिनट बाद इस पानी से अलग निकालिएगा तो इस पानी बिल्कुल लाल जैसा हो जाता है कलर। तो बैगन में जो कोई तीखापन होगा वो सब पानी में आ जाता है। तो इस तरह से हो गया है। पाँच मिनट हो रहा है उधर, तब तक के लिए मसाला तैयार कर लेना है दोस्तों। पुराना घर में पड़ा हुआ अचार, उसमें से थोड़ा सा ले रही हूँ लहसुन कली, अदरक थोड़ा सा। अब इन सबको बढ़िया से पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बन गया है, इसको साइड में रखते हैं। और तब तक के लिए देखिए बैगन भी पाँच मिनट हो गया है दोस्तों। अब इसको पानी से अलग निकाल लेना है। तो इसका पानी लाल लाल निकल जाता है, तो बैगन में जो कोई तितोई होगा वो अलग निकल गया, बैगन से अलग हो जाता है, बैगन बढ़िया क्लीन हो जाता है। तो इस तरह से बैगन को पाँच मिनट पानी में ज़रूर छोड़िएगा। अब कढ़ाई गरम होने पर एक chammach sarso oil डालिएगा, छोटा चम्मच से। थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा मेथी दाना, थोड़ा सा राई। अब इन सबको पक जाने के बाद में तीन लाल मिर्चा, आपको लाल मिर्चा पसंद नहीं होगा तो हरा मिर्चा भी डाल सकते हैं दोस्तों, लेकिन इस बार मैं लाल मिर्चा डाल रही हूँ। अब इन सबको पक जाने पर बैगन डालना है। और बैगन डालने के बाद एक दो बार चला करके और फ्लेम को एकदम से लो कर देना है।
देखिए इस तरह से इसको फ्राई करना है। हल्का भुना जाने के बाद में फ्लेम को लो रखिएगा और इसमें अब मसाला क्या क्या पड़ेंगे तो वीडियो पे बने रहिए दोस्तों। हल्का सा फ्राई हो गया है तब इसमें डालना है नमक स्वाद अनुसार, Kitchen King मसाला हाफ chammach, haldi powder हाफ chammach, golki jeera powder एक चौथाई चम्मच छोटे चम्मच से, थोड़ा सा garam masala और उसके बाद लहसुन अचार वाला जो पेस्ट था उसको डाल देना है। अब उसको डाल देने के बाद में थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्चा पाउडर डालना है दोस्तों, इससे इसका कलर बहुत बढ़िया बनेगा और थोड़ा सा टेस्टी भी दिखेगा, तो इसलिए कश्मीरी मिर्चा पाउडर डालिएगा। अगर आपके घर पे नहीं होगा तो नहीं भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं इससे। अब इसको मीडियम फ्लेम पे उलट पलट करके सेंक करके पकाना है। तेल बिल्कुल कम लगेगा, बहुत बढ़िया बनेगा दोस्तों। तो देखिए इस तरह से इसको उलट पलट बीच में करते रहना है और ढक्कन कवर करके पकाते रहना है। तो पाँच से आठ मिनट तक पकेगा ये बैगन, बहुत बढ़िया जल्दी पक जाता है दोस्तों। तो झटपट से आप लोग बच्चों के टिफ़िन में या ड्यूटी जाने वालों के टिफ़िन में झटपट से इस आइडिया से बैगन के भुजिया या सूखी सब्जी बना सकते हैं और इसको ऐसे भी सुबह के नाश्ता में रोटी चपाती के साथ बना सकते हैं। दाल चावल पर भी चलने वाला रेसिपी है दोस्तों, इस बात को ध्यान दीजिएगा। बहुत बढ़िया टेस्ट इसका लगता है, मछली के स्वाद में बनेगा दोस्तों। तो एक बार इस तरह से बैगन के सूखी सब्जी ज़रूर बनाइएगा आप लोग, बहुत ज़्यादा स्पेशल टेस्ट लगता है। तो इस तरह से कम मसाले के साथ बैगन के सूखी सब्जी बनाइए। सूखी सब्जी भी बोल सकते हैं इसको, भुजिया भी बोल सकते हैं बैगन के। तो देखिए हो गया है तैयार। अगर ये रेसिपी आप लोग को पसंद आएगी तो एक लाइक एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हमारा चैनल को सब्सक्राइब ना किए हैं तो कर लीजिएगा, जिससे हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाएगा दोस्तों और हमारा हर एक वीडियो आप लोग देख पाएंगे। हमारा मिशन है आप लोग को खाना बनाना सिखाना और आप लोग हमें फ्री में सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, एक लाइक एक कमेंट वीडियो पसंद आने पर ज़रूर कीजिए दोस्तों, जिससे हमें मोटिवेट हो और हमें हिम्मत मिले और रेसिपी दे सकूं दोस्तों। तो अगर हमारा फेसबुक पेज पे इंस्टाग्राम पे देखते होंगे तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.